दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. आज संडे है और मैं हाजिर हूं sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो sundar bihar channel के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ सके। तो दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ हमसे सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए आइए देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला कमेंट है बीमल पाल की तरफ से, लिखते हैं कि please highlight this comment into Sunday comment box. कौन से चारा से हम रात में fishing road लगाएं और सुबह जाके मछली ले आएं, मांगुर, स्नेक हेड या सिंघी मछली। देखिए सर, रात को आप जब भी मांगुर या स्नेक हेड पकड़ना चाहते हैं या सिंघी पकड़ना चाहते हैं तो तीनों मछली के लिए अलग-अलग चारा आप इस्तेमाल करेंगे। मांगुर जिससे आप पकड़ेंगे उसी चारा से आप अगर सिंघी मछली पकड़ना चाहते हैं तो बड़ी सिंघी मछली पकड़ सकते हैं, आपको मिल सकती है। लेकिन मैं तीनों का चारा अलग-अलग बता देता हूं, जो आपको पॉसिबल हो, संभव हो, उससे आप शिकार करेंगे। अगर आप रात को मांगुर मछली का शिकार करना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतर चीज़ है स्नेक हेड यानी garai मछली। हमारे तरफ उसको बोलते हैं garai मछली। garai, अगर मांगुर मछली बड़ी है, तीन किलो चार किलो की मछली है, तो आप कम से कम तीन इंच चार इंच की स्नेक हेड आप fishing hook में लगा करके शाम को पानी के किनारे, अभी सर्दी का मौसम आ रहा है तो किनारे नहीं डालेंगे, थोड़ा पानी के गहराई में डालेंगे और ऐसे जगह पे डालेंगे जहां पानी साफ हो, यानी घास नहीं हो, नहीं तो रात को मछली उसको निगलेगी और निगल करके इधर उधर घास में जाके फंसा देगी, तो सुबह आपको जाके निकालने में परेशानी होगा। इसके लिए ख्याल कीजिए कि साफ पानी जहाँ हो, घास थोड़ा दूर हो, वहाँ पर डालिए तो मछली शिकार के लिए आती है, आसानी से फंसेगी मांगुर मछली। अगर आप चाहते हैं स्नेक हेड पकड़ने के लिए, garai मछली पकड़ने के लिए, बड़ी वाली एक किलो दो किलो इस तरह की, तो इसके लिए आपको pothiya मछली का इस्तेमाल करना पड़ेगा। pothiya मछली बेहतर चीज़ है। अगर pothiya मछली ताज़ा है तो ज़्यादा तेज़ी से मछली पकड़ती है, या आप घोंघा का इस्तेमाल कर सकते हैं, घोंघा से भी शिकार होगा। तीसरा चीज़ है झींगा मछली। बड़ा वाला झींगा मछली है तो उसका छिलका निकाल दीजिए, निकाल करके उसको fishing hook में लगा करके डालिए, इससे भी स्नेक हेड पकड़ेगी, मांगुर मछली भी पकड़ेगी। इसके अलावा सिंघी मछली, सिंघी मछली थोड़ी पतली होती है और छोटी होती है, बहुत पुरानी सिंघी मछली होगी तो वो बड़ी होगी। तो इसके शिकार के लिए आपको बेहतर चीज़ है घोंघा को छोटा-छोटा टुकड़ा करके डालिए, या झींगा मछली है उसको भी छोटा टुकड़ा करके डालिए। या अगर आपको डेढ़वा मछली मिल जाती है, डेढ़वा मछली जो पानी के ऊपर चलती है, पतली सी मछली होती है, वो मछली मिल जाती है तो fishing hook में डाल करके आप इसका शिकार कर सकते हैं। अगर ये सब नहीं मिल रहा है तो pothiya मछली को भी काट करके छोटा छोटा टुकड़ा करके आप सिंघी मछली का इस्तेमाल कर सकते हैं, बेहतर शिकार होता है सर। तो ये तरीका था शिकार करने का रात को, सर्दी का मौसम अभी है। इसमें ख्याल करना है कि जितना सर्दी बढ़ेगा, मतलब जितना ठंड मौसम होगा, उतना पानी के गहराई में आपको fishing hook डालना होगा। यानी अगर किनारे गहराई है तो ठीक है, नहीं तो पानी में थोड़ा अंदर दूर तक आपको fishing hook डालना चाहिए। और कोशिश कीजिए कि पाँच दस fishing hook लेके जाइए, सब में चारा लगा करके डाल दीजिए और सुबह आइए, आकर के शिकार ले जाइए। तो ये बेहतर तरीका होता है सर सिंगी मछली या मांगुर मछली या स्नेक हेड पकड़ने के लिए रात के समय में। आप इस चीज़ को दिन में भी आजमा सकते हैं, दिन को भी ऐसे ही शिकार करेंगे। अगर आप मतलब लोकेशन पर हैं, आप चाहते हैं कि अभी चारा डाला मैं अभी शिकार हो जाए, तो इसके लिए थोड़ा सा ग्राउंड बेट डालना पड़ेगा। जो चारा मैंने बताया fishing hook में लगाने के लिए, उसी चारा को आप छोटा छोटा टुकड़ा करके पानी के अंदर डालिए, डाल करके तुरंत शिकार करना हो तो इस चीज़ को आप आजमा सकते हैं, बेहतर शिकार होता है सर। लेकिन अगर रात को शिकार करना चाहते हैं तो ग्राउंड बेट डालने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप fishing hook में चारा लगाइए, लगा करके शाम को सूरज डूब डूबने से पहले पानी में डालिए और घर आ जाइए। सुबह में जा कर के अपना मछली पकड़ के लाइए, बेहतर तरीका होता है सर। जब हम लोग को भी फुर्सत नहीं होता है दिन के समय में तो ऐसे ही रात को शिकार करते हैं, चारा लगाकर शाम को डाल देंगे, सुबह खूब सुबह जा कर के अपना मछली लेके आएंगे। तो दोस्तों ये तरीका था रात को या दिन को machhli shikar करने का। ओके दोस्तों, video लंबा हो रहा है, sundar bihar देखने के लिए धन्यवाद, thank you.